दोस्तों, कोटक महिंद्रा बैंक भारत के प्राइवेट सेक्टर का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन चुका है, लेकिन दोस्तों इसके इतने बड़े बनने की कहानी भी बेहद ही संघर्ष भरी है। इसकी शुरुआत 300 स्क्वायर फीट के एक छोटे से कमरे से हुई थी और शुरुआत में ये आसपास के लोगों को ही लोन देकर काम किया करते थे। इसी को करते करते आज कंपनी लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ से भी ज़्यादा की बन चुकी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कोटक महिंद्रा बैंक इतना बड़ा कैसे बना। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारी इस छोटी सी यूट्यूब फैमिली के साथ जुड़कर इसको और भी बड़ा करें, जिससे कि हम आपके लिए ऐसी ही रियल बिजनेस की स्टडी इस चैनल पर लाते रहें। दोस्तों, ये कहानी है साल उन्नीस सौ उनसठ में जन्मे उदय कोटक की। उदय कोटक गुजरात के एक मिडिल क्लास फैमिली में जन्मे थे और उनका परिवार कॉटन का बिजनेस किया करता था, लेकिन वो पढ़ाई लिखाई में काफ़ी अच्छे थे और वो भी आगे चलकर अपना कुछ बिजनेस करना चाहते थे। लेकिन फिर धीरे धीरे उनकी रुचि क्रिकेट की तरफ होने लगी और वो एक सफल क्रिकेटर बनना चाहते थे। और उनके जब वे बड़े हो रहे थे तो क्रिकेट भी खेला करते थे, लेकिन क्रिकेट खेलने के दौरान ही एक दिन उनके साथ हादसा हो गया। गेंद उनके सिर पर लगी और सिर पर लगने से उनको ब्रेन हेमरेज हो गया। इसके बाद उनका ऑपरेशन करना पड़ा और ऑपरेशन करने के साथ ही उनका जो क्रिकेटर बनने का सपना था वो पूरी तरह टूट चुका था। अब क्रिकेटर बनने का सपना तो टूट चुका था। अब उन्होंने पढ़ाई लिखाई करनी शुरू की और सोचा कि क्यों ना मैं अपना कोई आगे बिजनेस करूं। और फिर उन्होंने ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन के बाद एमबीए की डिग्री भी हासिल की और उसके बाद उन्होंने हिंदुस्तान यूनिलीवर, जो उस समय पर बहुत बड़ी कंपनी थी, उसमें नौकरी करने का प्रपोजल भी उनको आ चुका था। लेकिन उनके पिताजी ने उनको मना कर दिया कि तुम इतना अच्छा हमारा खुद का फैमिली बिजनेस है, अपने फैमिली बिजनेस को छोड़कर तुम किसी की नौकरी करोगे। तो इसीलिए फिर उदय कोटक ने कहा कि मैं अपना फैमिली बिजनेस नहीं करूँगा, क्योंकि अगर मैं फैमिली बिजनेस करूँगा तो फैमिली में और भी बड़े लोग हैं, मुझे हर चीज़ में उनकी राय लेनी पड़ेगी और मैं अपना इंडिपेंडेंस कुछ अपना बिजनेस करना चाहता हूँ। इसीलिए उन्होंने अपना ही पास में एक छोटा सा 300 स्क्वायर फीट का कमरा था, उसको लेकर वहाँ पर अपना छोटा सा कारोबार शुरू किया। और उस कारोबार को शुरू करने के लिए उन्होंने अपने पिताजी से कुछ पैसे लिए और कुछ अपने दोस्तों से पैसे लेकर लगभग 30 लाख रुपए लेकर छोटी सी एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी की शुरुआत की। क्योंकि उस टाइम पर लोगों को तो आसानी से ब्याज मिल जाता था, लेकिन जो कमर्शियल थी, बड़ी-बड़ी कंपनियां थी, उनको लोन देने में काफ़ी दिक्कत आती थी और काफ़ी हाई रेट पर मिलता था। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना कमर्शियल लोन देकर उसको सस्ते ब्याज पर कंपनियों को देकर उससे अपना अच्छा खासा मुनाफा जनरेट किया जा सकता है। इसीलिए फिर इन्होंने अपनी कंपनी बनाई और उस कंपनी का नाम इन्होंने रखा कोटक मैनेजमेंट फाइनेंस लिमिटेड। या बेसिकली ये फाइनेंशियल लिमिटेड जितने भी सॉल्यूशन था उनको लोगों को दिया करती थी। और इस तरह से जो इनका कारोबार था वो धीरे धीरे चलना स्टार्ट भी हो गया था। लेकिन फिर इन्होंने अपने कारोबार को बढ़ाने का निश्चय किया और तभी इनकी दोस्ती आनंद महिंद्रा से हो गई। आनंद महिंद्रा की दोस्ती होने के बाद फिर आनंद महिंद्रा ने भी इनको सपोर्ट किया और उन्होंने भी इनकी कंपनी में निवेश किया। फिर आनंद महिंद्रा के निवेश करने के बाद इनकी कंपनी का नाम बदलकर कोटक महिंद्रा फाइनेंस लिमिटेड हो गया और फिर कोटक महिंद्रा फाइनेंस लिमिटेड के नाम से कंपनी को चलाने लगे और धीरे धीरे अपने कारोबार को आगे बढ़ा रहे थे। एक तरफ जहां दूसरे बड़े बैंक लोगों को इंडिविजुअल लोन दे रहे थे, दूसरी तरफ ये सस्ते में बड़ी बड़ी कंपनियां को कमर्शियल लोन देने में लगे हुए थे। और इस तरह से जो इनका कारोबार था वो भी धीरे धीरे ग्रो करता जा रहा था, कंपनी बड़ी होती जा रही थी। छोटे से कमरे से शुरू किया कारोबार अब धीरे धीरे बड़ा होने लगा था। तो इसीलिए इन्होंने अपने उस 300 वर्ग फीट के कमरे को छोड़कर फिर दलाल स्ट्रीट पर एक छोटा सा अपना सेटअप शुरू किया और फिर अपनी कंपनी को वहाँ से रन करने लगे।
और फिर इस तरह से उदय कोटक का जो कारोबार था वो ऊंचाइयों को छूने लगा। लेकिन फिर आता है साल 2003। साल 2003 कोटक महिंद्रा के लिए एक ऐसा साल था जहां पर भारतीय रिजर्व बैंक ने इनको लाइसेंस दे दिया और इनको पूरी तरह से एक बैंक के रूप में कार्य करने का मौका मिला। और फिर इन्होंने अपनी इस कंपनी का नाम बदलकर कोटक महिंद्रा बैंक रख दिया और फिर ये पूरी तरह से बैंक के रूप में कार्य करने लगे। बैंक के रूप में कार्य करने के बाद इन्होंने अपनी और भी कारोबार को काफ़ी फैलाया। आज इनका कारोबार इंश्योरेंस सेक्टर, कंसल्टेंसी सेक्टर और भी काफ़ी सारे सेक्टरों में बटा हुआ है। इसीलिए आज इनकी कंपनी की जो नेटवर्थ है वो लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ से भी ज़्यादा की है। और उदय कोटक की सफलता का एक ये भी कारण था कि उदय कोटक हमेशा से ही ये चाहते थे उनके जो बैंक हैं वो कभी भी अपने कस्टमर के साथ रूड व्यवहार ना करें, क्योंकि हम उनके पैसे लेकर उनको सुरक्षित अपने पास रखते हैं और फिर उनको यूज कर कर उनसे अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करते हैं। तो इसलिए अपने कस्टमर के साथ कभी भी ये नहीं कहते कि उनके साथ रूड व्यवहार करें, उनके साथ हमेशा से अच्छा व्यवहार करते हैं। जो भी चीज़ की उनको नीड होती है वो सबसे पहले कस्टमर के लिए करते हैं। तो इसीलिए कोटक महिंद्रा बैंक इतनी बड़ी संस्था बन चुका है। तो दोस्तों आज की कोटक की स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपने राय जरूर दें। Thanks for your valuable time.